लेकिन लेकिन लेकिन
बात हो रही कि फिर से पल्ला बदलेंगे।
भाजपा की ओर से बड़ा ऑफर मिला है nitish kumar को, कुछ भी हो सकता है।
अरे करके ये आप लोगों का काम है, ये आप लोग जो है अलग-अलग विषय पे चलाते रहिए।
एनडीए में वापसी का दरवाजा खुला। Amit shah ने दरवाजा खोला है।
आप ही आप ही लोग।
बिहार में जो राजनीतिक संकेत हैं उसी ओर मिल रहे हैं कि nitish kumar फिर से पाला बदल सकते हैं।
जी।
और देखिए संभावना को बल कब मिला, मैं हमेशा से ये कहता रहा हूं कि कोई भी नेता कुछ भी कहे, बीजेपी के नेता कुछ भी कहे कि दरवाजा खिड़की बंद हो चुका है, लेकिन nitish kumar के पास खोलने की चाबी है। और इस संभावनाओं को बल तब मिला जब amit shah का एक इंटरव्यू, इंटरव्यू भी नहीं कहिए, जो एक होता है पत्रकार मित्रों से बातचीत करना ऑफ द रिकॉर्ड, उसमें amit shah से जब उनके पत्रकार मित्र ने ये पूछा कि क्या वाकई nitish kumar के लिए दरवाजे बंद हैं, क्या ऑफर आएगा, तो उस पर कोई बातचीत नहीं होगी।
जी। जी।
तब amit shah ने कहा कि देखिए कोई दरवाजे वगैरह, दरवाजे वगैरह बंद नहीं है, जब इस तरह की बात आएगी तो विचार किया जाएगा, बात किया जाएगा।
बंद नहीं है। जी।
तो देखिए यहीं से मामला जो है वो उबाल में आ गया, राजनीतिक उबाल, जो राजनीतिक तापमान है वो काफी ज्यादा बढ़ गया और तमाम नेशनल मीडिया ये चलाने लगे, क्योंकि amit shah का स्टैंड आप समझिए, जो amit shah bihar में आकर ये कहते रहे हैं कि nitish kumar के लिए अब दरवाजे बंद, बीजेपी में नो एंट्री, एनडीए में नो एंट्री, वो amit shah ने अपना स्टैंड चेंज कर लिया।
बिल्कुल। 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 जी। जी। चेंज कर लिया है।
किसके लिए? nitish kumar के लिए।
nitish kumar. जी।
कहा यह भी जा रहा है कि बातचीत, जो सोर्सेज बता रहे हैं कि बातचीत काफी आगे निकल चुकी है, आ?
जी। जी।
और संयोजक का पद nitish kumar ने ठुकरा दिया।
बिल्कुल, बिल्कुल।
संभावना को बल कैसे मिला? आप एक एक करके कड़ी जोड़िए ना, संकेत दिख रहे हैं।
बिल्कुल, संकेत तो दिख रहे हैं ना। जी।
nitish kumar ने यहां का संयोजक पद ठुकरा दिया, कहा कि अरे लालू जी को बना दीजिए।
जी।
उसके बाद अशोक चौधरी का यह कहना, नाराजगी जाहिर करना कि मल्लिकार्जुन खड़गे से सीनियर लीडर है nitish kumar.
सीनियर लीडर
बार बार जेडीयू के नेताओं के द्वारा यह कहना कि सीट शेयरिंग में देरी हो रही है, हम सोलह सीट से नहीं कम नहीं लड़ेंगे, हम झारखंड में भी चुनाव लड़ेंगे, हम नॉर्थ ईस्ट में भी चुनाव लड़ेंगे।
नहीं लड़ेंगे। जी।
तो जेडीयू की जिस तरह से प्रेशर बना रही है,
प्रेशर बना रहे हैं, बिल्कुल।
और देखिए कल अचानक से तमाम जो राजनीतिक गलियारों में जो पत्रकार जिनकी एंट्री है, जिनके अपने सोर्सेज हैं,
जी। जी। तमाम एक्टिव हो गए सभी लोग।
तमाम लोग एक्टिव हो गए और तमाम लोगों को अब ये लग रहा है कि nitish kumar वाकई कुछ करने जा रहे हैं।
जी। जी। करने जा रहे हैं।
और इसलिए मैंने कहा अलर्ट मोड में रहने की जरूरत है। और देखिए इसी का, इसी के इसी संकेतों को देखते हुए आप देखिए कि lalu prasad yadav और tejashwi yadav सीएम आवास पहुंच गए।
जी। बिल्कुल बिल्कुल।
आ, बैठक हुई, लंबी बैठक हुई।
जी।
अब tejashwi yadav बाहर निकल के ये थोड़ा कहेंगे कि हम ये, ये इसी मुद्दा पर गए थे बात करने के लिए, समझने की जरूरत है।
बिल्कुल। जी।
अब tejashwi yadav मीडिया में आकर ये कहें कि हाँ भाई जो भी कयास लग रहे थे उस कयास के आधार पे लालू जी और हम गए थे Nitish जी से मिलने के लिए, कंफर्मेशन लेने के लिए, आश्वस्त होने के लिए, ये तो नहीं कहेंगे।
जी। बिल्कुल।
वो कहेंगे आ, कि कामकाज के सिलसिले में गए थे। उन्होंने ये भी कहा, थोड़ा तेजस्वी की ब-, का बयान भी सुना दीजिए।
बिल्कुल, एक बार बयान चला दीजिए। देखिए tejashwi yadav ने क्या कुछ कहा है मीटिंग के बाद, क्योंकि मीटिंग लंबे समय तक चली है, lalu prasad yadav साथ में मौजूद थे। हम पहले बाइट सुनवा देते हैं tejashwi yadav का क्या कुछ कहना है मीटिंग खत्म होने के बाद।
सरकार के काम काज को लेकर के तो मिलना जुलना तो रहता ही है ना भाई। तो आप लोगों को तकलीफ किस बात की है?
फिर क्या कराते लास्ट लग बदमाशी मत
तो ये साथ जो है हम लोग सब लोग मिलकर के काम कर रहे हैं, एक एक करके जो वादे किए हैं माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में हम लोगों ने पूरा किया है।
क्या देखते हैं तू तब
इतनी तादाद में बहालियां निकाली जा रही है, हर एक काम किया जा रहा है, मानदेय बढ़ाया जा रहा है, आईटी पॉलिसी लाया गया, टूरिज्म पॉलिसी लाया गया, सारी चीजें, स्पोर्ट्स पॉलिसी लाया गया, हर एक क्षेत्र में काम हो रहा है।
तो ही तो ऊपर कर ले जा रहा हो यार। अरे कौन है? माइक नीचे करिए ना। न्यूज में सर माइक पर करो।
हम मजबूती के साथ हम लोग सब लोग जो है जनता के परेशानियों को हम लोग सुन रहे हैं और उस पर हम लोग जो है काम कर, तो हम लोगों को तो मिलना जुलना हमेशा रहता ही है।
अरे एलसीडी पर मत रखो। अरे सीटिया तू हटाना नहीं यार। कैसे एलसीडी हटाओ? अरे न्यूज से हटाइए ना। हाँ, कहाँ ऊपर कर रहे हैं?
कौन? अरे भाई, आप लोग, आप लोगों को जो ठीक लगे वो,
नहीं सर आप पीछे हो जाइए सर।
nitish kumar को लेकर बात हो रही कि फिर से पल्ला बदलेंगे।
लेकिन, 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 ले, अरे भाई अफसोस है, अफसोस होता है आप लोगों पर। आप लोग जो सवाल पूछ रहे हैं कोई जमीनी हकीकत है ही नहीं और बार-बार हमको जस्टिफाई करने की जरूरत नहीं है। आप एक बात समझिए, भाजपा का हारना बिहार से सुपड़ा साफ होना तय है, इसमें इफ और बट नहीं।
ठीक है,
तो जब से महागठबंधन बनी है, जब से लालू जी Nitish जी एक हुए हैं, तब से पीड़ा में है बीजेपी।
यहीं पर और रास्ता लगा, हिल डुल मत।
और इस तरह का अफवाह उड़ाना, इस तरह का झूठी बात करना, एजेंडा चलाना, और इसमें आप लोग साथी बन रहे हैं, तो आपको अफसोस होता है इस बात को लेकर
तोड़े आवाज आई तो यार।
लेकिन ये कहा जा रहा है
के। अरे भाई चिंता नहीं कीजिए।
ऐसे बता तू बड़ी हिलते हैं।
आप, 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 आप एक, एक हम आपसे पूछना चाहते हैं,
Amit shah ने Nitish अब तोर एलसीडी आई तो रास्ते लग।
आपके चैनल से पूछना चाहते हैं कि बीजेपी कितना सीट पे बिहार में चुनाव लड़ रही है, एनडीए में क्या सीट शेयरिंग तय हो चुका है? आप बताइए ना भाई। तो आपकी चिंता यहाँ क्यों होती है, वहाँ क्यों नहीं होती है भाई?
सर इधर देख लीजिए सर।
काट दीजिए, फोन काट दीजिए।
तो आप, आप, अरे आप, आप वो हमारे बीच की बात है ना, हम लोग सब लोग सम्मानजनक सीटों पर लड़ेंगे। जदयू लड़ेगी जहां वहां आरजेडी भी लड़ रही है, मतलब समझ रहे हैं, हम जदयू के साथ हैं, जदयू हमारे साथ है, मजबूती के साथ। ये महागठबंधन चुनाव लड़ेगा, कोई पार्टी चुनाव नहीं लड़ेगी। और Nitish जी के
भाजपा की ओर से बड़ा ऑफर मिला है Nitish kumar को, कुछ भी हो सकता है।
अरे भैया आप लोग आप लोग बहुत जानकार हैं, भैया आप लोग आप लोग बहुत जानकार हैं। क्या ऑफर है यो बता दीजिए।
Amit Shah ने दरवाजा दिया तेजस्वी
नहीं नहीं बत,
Amit Shah ने
Amit Shah
आप ही आप ही लोग बता के खोले होंगे, पूछ करके खोले होंगे।
दरवाजा खोला है, एनडीए में वापसी का दरवाजा खुला।
ये आप लोगों का काम है, ये आप लोग जो है अलग अलग विषय पे चलाते रहिए, व्यू पाते रहिए, लेकिन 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 लेकिन
नहीं, ऑल is well है तेजस्वी, आप तनुज यादव वाले मामले में एक एक्शन की बात कर रहे हैं, लेकिन अभी भी मुख्य आरोपी फरार है।
आपका एजेंडा आपका तो सेट हो जाता है। आप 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 आप, आप आपको तो कोई मतलब है नहीं किसी चीज से।
कब कब गिरफ्तारी कब होगी तेजस्वी? घर पे से घर पे से गिरफ्तारी हुई है
हाँ चलिए
All is well है, ऑल is well है, ऑल is well है,
इसकी। ऑल is well है लगता है तेजस्वी जी।
भाई, आप काहे ना चिंता हमेशा के साथ,
ऑल is well है तेजस्वी जी।
थोड़ा इधर आ जाइए सर।
कोई चिंता की जरूरत नहीं है।
रुपेंद्र मैं
तो सुना आपने tejashwi yadav ने क्या कुछ कहा, लेकिन कयासें लगाई जा रही हैं कि lalu prasad yadav, tejashwi yadav और nitish kumar की मीटिंग जो है सीट शेयरिंग को लेकर भी हुई है, तमाम तरीके की चर्चा हो रही है और क्या कुछ खास है हम वो भी जानने की कोशिश करेंगे। tejashwi yadav तो इनकार कर रहे हैं कि नहीं सब कुछ ठीक है, क्या सब ठीक है क्या?
वही मैं कह रहा हूं कि tejashwi yadav मीडिया में आके ये नहीं ना कहेंगे कि भैया आप लोग जो चला रहे हैं वही सही है, वो तो कहेंगे कि भैया आप लोग चलाते रहिए, महागठबंधन में ऑल इज वेल है, हम कामकाज के सिलसिले में गए थे मिलने के लिए, ऐसी मुलाकातें होते रहती हैं।
जी ऑल is well. जी
Nitish जी हमारे मुख्यमंत्री हैं, हम लोग मिलकर सरकार चला रहे हैं, जो हमने वादा किया था वो काम कर रहे हैं। देखिए बेसिकली गए थे लालू जी और तेजस्वी इसी के लिए मिलने के लिए, जो इस तरह के, और Amit Shah ने बयान दे दिया ना, अब यहां का कोई लीडर बयान देता जेडीयू बीजेपी का तो एक समझ में आता।
जी तो बीजेपी में Amit Shah का बिल्कुल
Amit Shah, Amit Shah ने क्या कहा कि इस तरह का प्रस्ताव आएगा तो विचार किया जाएगा। उन्होंने ये क्लियर नहीं किया कि इस तरह का प्रस्ताव है या बातचीत हो रही है तब, लेकिन जो दरवाजा बंद वाला स्टैंड था ना वो Amit Shah ने चेंज कर दिया।
बातचीत हो रही जी जी
तो अब Amit Shah के बयान के बाद क्या, और तब तो कयास लगने हैं।
जी
और देखिए मैं कह रहा हूं ना कि आ, बात आगे निकल चुकी है, बात आगे निकल चुकी है।
निकल चुकी है
अब Nitish जी भी तो जब तक पूरी बात फाइनल नहीं होगी तब तक Nitish जी क्या कहेंगे कि नहीं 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 हम तो बातचीत कर चुके हैं लालू जी, अब हम उधर जा रहे हैं, नहीं कहेंगे।
जी जी। और nitish kumar तो इसी बात के लिए जाने जाते हैं, एकदम अंत अपना
अरे आप याद कीजिए ना, जब एनडीए छोड़कर महागठबंधन में nitish kumar आ रहे थे तब ललन सिंह का बयान चल रहा था, Amit Shah ने nitish kumar को फोन किया था कि आ, ये क्या चल रहा है, ललन सिंह का मीडिया में इस तरह की बा, बात बोल रहे हैं।
जी जी
तो nitish kumar ने हंसते हुए कहा था अरे ये सब बकवास बात है, आपके यहाँ जैसे गिरिराज सिंह वैसे हमारे यहाँ ललन सिंह।
जी जी ललन सिंह,
तो जब जो nitish kumar Amit Shah को कंफ्यूज कर सकते हैं,
बिल्कुल
वह लालू और तेजस्वी को भी कंफ्यूज कर सकते हैं।
बिल्कुल,
लेकिन देखिए, मैं ये कह रहा हूं कि nitish kumar के बारे में hundred percent, hundred percent prediction कोई नहीं कर सकता है।
कोई नहीं कर सकता। जी
nitish kumar के साथ बैठने वाले 24 घंटा साथ कोई बैठे वो प्रेडिक्शन 100% सही नहीं कर सकता है nitish kumar के बारे में।
बिल्कुल बिल्कुल
तो हमारी आपकी या किसी भी मीडिया हाउस की बात छोड़ दीजिए।
बिल्कुल
हाँ, लेकिन जो संकेत मिल रहे हैं और जो दिल्ली से सोर्सेज बता रहे हैं कि nitish kumar और बीजेपी की बात आगे बढ़ चुकी है, बहुत हद तक बात च-, बढ़ चुकी है, अब डील फाइनल होनी है, एक दो मसलों पर बात अटकी हुई है, जैसे ही वो डील लॉक हो जाएगा उसके बाद nitish kumar अपना स्टैंड चेंज कर देंगे।
जी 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 बिल्कुल। देखिए, nitish kumar जो इंडिया गठबंधन के सूत्रधार हैं, जिन्होंने शुरुआत की थी एकजुट करने की विपक्षी नेताओं को, वो अब फिलहाल इंडिया गठबंधन से दूरी बना रहे हैं। हालांकि अभी nitish kumar ने अपनी मंशा जाहिर नहीं की है, लेकिन बीजेपी से करीबियां दिख रही है, संकेत दिख रहे हैं। लेकिन एक सवाल लाजमी है, क्योंकि देखिए amit shah का बयान आया है, amit shah ने बातचीत के दौरान कहा है कि दरवाजे बंद नहीं हैं, विचार किया जाएगा। तो amit shah का डिसीजन तो बीजेपी में कहिए ऑलमोस्ट उनका बयान तय ही होता है, तो क्या स्टैंड रहेगा?
हाँ हाँ, नहीं नहीं नहीं, देखिए देखिए amit shah का मतलब नरेंद्र मोदी, नरेंद्र मोदी का मतलब बीजेपी।
जी जी जी
तो amit shah और नरेंद्र मोदी अगर कोई मिलकर डिसीजन ले लेते हैं तो उस पर कोई if and but का सवाल नहीं है, कोई, अ, नेता सवाल नहीं खड़ा कर सकता है।
जी जी
देखिए, मैं बार फिर से कह दूं कि amit shah ने कोई ऑफिशियल बयान नहीं दिया है, ऑफिशियल बयान नहीं दिया है, लेकिन ऑफ द रिकॉर्ड जो बातें होती हैं नेताओं के बीच में आपस में पत्रकारों से, उसके दौरान बड़े करीबी पत्रकार मित्र से amit shah ने ये बातें कही हैं कि प्रस्ताव आएगा तो विचार किया जाएगा, राजनीति में दरवाजे बंद नहीं होते हैं।
नहीं दिया जी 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 विचार किया जाएगा, बंद नहीं होते हैं।
तो यही चीज है। अब समझिए ना कि अगर nitish kumar इधर आ जाते हैं तो समझिए कि बिहार में तो साफ इंडिया गठबंधन साफ बिहार में, क्योंकि मैं हमेशा से ये मानता हूं कि दो फोर्सेज बिहार में जिधर रहेंगे और ज्यादा सीटें, हाँ ज्यादा सीटें वही जीतेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल धाराएं उधर ही जाएंगी। बिल्कुल जी
और जो सूत्रधार है, जो इंडिया गठबंधन का सूत्रधार है, वही अगर एनडीए की ओर आ गया तो समझिए फिर इंडिया गठबंधन का क्या अर्थ होगा।
बिल्कुल
तो बीजेपी भी को भी पता है कि nitish का क्या महत्व है।
जी। और देखिए रुख क्या होगा, क्योंकि देखिए amit shah का ऑफिशियल नहीं अनऑफिशियल बयान बातचीत के दौरान उन्होंने अपनी मंशा जाहिर की है, बात कही है, लेकिन बीजेपी के, बिहार बीजेपी के जो नेता हैं जो लगातार इस बात को खारिज करते हुए आ रहे हैं और एनडीए में सहयोगी दल जितने हैं, क्योंकि अगर हम बात करें चिराग पासवान की, चिराग पासवान nitish kumar के एंटी हमेशा रहे हैं, तो इन लोग का क्या स्टैंड रहेगा आगे?
देखिए स्टैंड क्या रहेगा, अब कल आपने सुना भी होगा, चिराग पासवान ने भी बयान दिया है कि जब इस तरह की बातें आएंगी तब मैं प्रतिक्रिया रखूंगा।
जी जी
बहुत ही सीक्रेटली आ, वो चल रहे हैं, वो भी अपने पत्ते नहीं खोल रहे हैं।
जी जी
लेकिन मैं ये मानता हूं कि बीजेपी की ओर से चिराग पासवान को भी मनाने की कोशिश की गई है कि अगर Nitish इधर आते भी हैं तब भी आपको यहीं रहना है। अब चिराग पासवान क्या करेंगे नहीं करेंगे वो चिराग पासवान जाने, लेकिन एक गुप्त बैठक तो उन्होंने की, एक सीक्रेट मीटिंग की मांझी उपेंद्र कुशवाहा के साथ बीजेपी पर प्रेशर बनाने के लिए।
जी जी जी
उसके बाद हालांकि मांझी ने ये जरूर कहा है कि अगर nitish kumar आते हैं तो मुझे पर्सनली कोई दिक्कत नहीं है।
कोई दिक्कत नहीं है। जी
तो क्या कुछ रुख रहेगा उपेंद्र कुशवाहा, मांझी और चिराग पासवान का? हाँ, इतना तो जरूर है अगर Nitish आएंगे भी तब भी ये लोग अपनी सीटों पे तो जरूर अड़े रहेंगे कि हमें इतनी सीटें चाहिए।
बिल्कुल
तो देखिए अभी एक सप्ताह का इंतजार और कीजिए, इस एक सप्ताह दस दिन में तमाम चीजें क्लियर हो जाएंगी।
जी हाँ बिल्कुल। देखिए एक सप्ताह के अंदर बिहार में बहुत बड़ा होने जा रहा है। बने रहिए deswanews के साथ, क्योंकि बिहार के पॉलिटिक्स से जुड़ी सटीक जानकारी आपको deswanews देता है, अमित झा जी देते हैं। हमारे सोर्सेस जो बताते हैं वो लगभग सही होते हैं और सही होता हुआ भी आया है। मामला बहुत सारा है, आप तमाम दर्शक देखते भी आते हैं और प्यार भी मिल रहा है। अब देखना काफी दिलचस्प होगा कि nitish kumar का क्या रुख होगा आगे का, क्योंकि अभी जो मीटिंग हुई है lalu prasad yadav, tejashwi yadav और nitish kumar के बीच, वो काफी हेल्दी मीटिंग मानी जा रही है, क्योंकि tejashwi yadav ने बाहर आकर बयान दिया है। लेकिन जो हमारे सूत्र बता रहे हैं वो उससे साफ प्रतीत होता है कि nitish kumar आने वाले दिनों में इस सप्ताह लगभग कुछ बड़ा करने जा रहे हैं। तो फिलहाल अब इंतजार करना है कि क्या कुछ होने वाला है, nitish kumar का डिसीजन क्या कुछ होगा। फिलहाल के लिए इस खबर, खबर में इतना ही।
deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।